प्रधान मंद्री नरेंद्र मोदी ने रखी राम मंदर की आधार श्रीला पांच अगस्त की तारिक इतहास के पन्नों में दर्ज हो गई है क्योंकि आज ही के दिन राम मंदर के निर्मान कारे की नीव रख दी गई है शारण मंद्री नरेंद्र मोदी खुद शारणिक तौर पर आयोधिया पहूंचे थे जहां पहुंचकर उन्होंने भूमी पूजन कारेकरह में मौझूदा लोगों का अभिवादन किए सबसे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अयोध्या के हनुमान गढ़ी मंदर में पूजा करने के लिए पहुचे थे जो इसके बाद उन्होंने वहाँ से पूजा करके राम जन्म भूमी स्थल पर पहुचकर रामलला के दर्शन किये इसके बाद वो भूमी पूजन कारिक्रा में शामिल हुए भूमी पूजन के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राम मंदर की आधार श्रीला रखी मिरेजवान कारी के अनुसार इस कारक्रा में RSSS प्रमुक समीत 175 महमान मौजूद दिखे मही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस मौके पर कहा यह हमें ध्यान रखना है कि जब-जब मानफता ने राम को माना है विकास हुआ है जब-जब हम भटके हैं विनाज के रास्ते खुले हैं और हमें सभी की भावनाओं को ध्यान रखना है नौकरी होने के बावजूद IAS की तैयारी करने वाले युवा ने सभी युवाओं को दिया मैसेज। अब उन्होंने लाखो तैयारी कर रहे हैं। जिसके बाद पटना में संक्रमितों की संख्याद 10,000 के पार पहुँच गई है। वहीं अब तक 6,487 मरीज COVID-19 की परीक्षा को पास कर चुके हैं। पटना में मंगलवार को 6 दिन का शिशो भी COVID-19 पॉजिटिव पाई गया है। वहीं आई जो अएमस के तीन डॉक्टर पाथ स्टाफ के 6 परीजन और 4 भरती मरीज मिले हैं। वहीं PMCH में मंगलवार को 24 सांपल की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। जिसमें 6 स्वास्तकर्मियों का नाम शामिल है। विद्यारामाकांत मुलरूप से संस्कृत के स्कॉलर रह चुके हैं। काई सारे भोजपुरे फिल्म में विलन का किरदार निभाया है। इसी दोरान अंधिया गई और नाव पलट गई। SDRF की टीम मोटर बोट से नदी में गायब हुए लोगों की तलाश कर रही है। जानगवाने वाले परिजनों को 44 का मुआफ़ा सरकार ने देने का एलान कर दिया है। COVID-19 के माहोल के बीच बिहार की नौन अदिया लाल निशान के पार बाढ़ने विहारवासियों की परेशानी बढ़ा रखी है। मुझफरपुर के सक्रा प्रखंड का भटिंडी गाउं में चारो तरफ से बाढ़ के पानी से घिर गया है। सुबे की नदियों की रफतार पर ब्रेक लगने के बावजूद अभी भी नौन नदियों का जलस्तर लाल निशान के उपर बह रहा है। प्रखंड की गंगा का जलस्तर पूरे प्रदेश में बढ़ रहा है। बहीं प्रभावितों के बीच तेजी से रहत और कारे बचवा चल रहा है। करता ने आयूश मंत्राले द्वारा सुझाए के विधी से बनाये काड़े का स्टॉल लगाया है जोहां लोगों कुनी शुलक काड़ा पिलाया जा रहा है भोजपूर के शाहपूर वधानसभा की पूरवधाय का मुन्नी देवी की टीम ने शाहपूर अलाके में कई जोगों पर थेला स्टॉल लगाया है और इसे नाम दिया है नमोकाढ़ा सरकारी अस्पताल में मुफ्त होगी कोवड-19 एंटीबॉडी की जोँच राजहानी पटा में अलग अलग अलाको में कोवड-19 के 315 से ज्यादा मामले भी देदन सामने आए हैं जुले में कोवड-19 संक्रमी लगेगी वो भी मुफ्त में कोवड-19 का संक्रमन ठीक भी हो गया है और पता ही नहीं चल रहा है कि शरीर में कोरोना से मुकाबला करने की इम्यूनिटी डेवलाप हुई या नहीं इसके लिए आई जीजी इलाइजा की जांच कराई जाएगे इस जांच में पता चलेगा कि एसिंटमाटिक मरीज में कोवड-19 का एक्सपोजर हुआ है और इम्यूनिटी डेवलाप हो गई है और मरीज को पता भी नहीं चला है अस्पताल के सूत्रों की माने तो गुरवार सी हजांच शुरू हो जाने की उमीद जताई गई है इससे पता चलेगा कि शरीर में कोवड कोवड-19 का मुकाबला तयार करने के लिए अंटिबॉर्डी तयार हो गई है या नहीं बैदर इलाज के लिए 6 नीजी मेडिकल कॉलेज उस्पताल में 720 बेड हुए आरक्षित राज में कोवड-19 संक्रमेदों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है लोगों का इलाज कर कोवड-19 मरीजों का इलाज होगा जिसके लिए 720 बेड की विवस्था कर दी गई है इसके साथ ही सरकार ने नीजी हॉस्पिटल में भी भुगतान के आधार पर कोवड-19 मरीजों के लाज के नुमती दे दी है और हॉस्पिटल में 3237 की विवस्था की जा चुकी है बिहार मे बाड के कारण 14 जिलों में 60 लाख लोग आये बाड की चुपेट में बिहार में बाड की सिति लगातार विगड़ती जा रही है अब तक लगभाग साथ लाख लोग बाड की चुपेट में आ चुके हैं आप दा विभाग के तरफ से जारी के जानकारी के नुसार पिछले 24 16 ने पंचातों में बाड का पानी घुजचानी की वज़े से 14 जिलों में 69,70,000 लोग बाड की चुपेट में हैं वहीं इसके बाड लगातार बाड का केहर बिहार में जारी है बिहार में बाड की सिति को लेकर आपदा प्रबंधन विभाग के आपर सचिप ने मीडिया से ब परिशान थे सुशान सिंग राजपूत के गए हुए 1.5 महीने से जादा का समय हो गया है वाई अब उनके इस कदम के पीछे की असली वजह सामने नहीं आई है सुशान सिंग अपनी सेकरेटरी दिशा के जाने के बाड भी काफी परिशान चल रहे थे इसके साथ ही सुशान रिया चकरवर्ती और महेश भट की करीबी को लेकर भी परिशान रहते थे सुशान सिंग राजपूत के करीबी मित्र ने मीडिया से बाचीत में बताया है कि सुशान जब भी अंकिता लोखंडे की बात करते थे तो वो काफी ज्यादा खुश देखते थे जोसे मैं समझता लेकिन रिया चकरवर्ती के आने के बाद सुशान से ज्यादा बात नहीं हो पाती थी सुशान कहते हैं कि रिया हमेशा महेश भट के संपर्क में रहती थी इसके साथ ही सुशान के दोस्त ने खुलासा किया है कि सुशान अपनी सेकरेटरी दिशा के जाने के बाद से काफी परिशान थे उन्हें पता था कि दिशा की जान कैसे गई है और वो फ्लाट में काम करने वाले संदीप को काफी संदीप मान रहे थे उनका कहना था कि संदीप सब कुछ जानता है पार प्रभावित अलाकों का हवाई सर्वेक्षन करके मुख्यमंत्र नितीश कुमार निकले बाहर पर टलता जा रहा था पर जिने में दिपोट सफ मनाया जाएगा वीवो ने किया IPL 2020 की टाइटल स्पॉंसर्शिप छोड़ने का फैसला का सामना करना पड़ रहा था हाला कि चीनी कंपनी वीवो भी दुनिया के सबसे महंगी घरेलो क्रिकेट लीक की टाइटल स्पॉंसर है हाला कि भारत चीन के बीच उत्पन हुए तनाव के बाद भारते क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड पर वीवो से करार तोडने का दबाफ पड़ा था लेकिन उसने ऐसा नहीं किया इसके साथ ही वीवो को IPL का टाइटल स्पॉंसर बनाए रखने के लिए BCCI के फैसले का विरोध भी शुरू हो गया था जिसके बाद अब खुद वीवो ने इस साल IPL के टाइटल स्पॉंसर से पीछे हटने का फैसला लिया है अगर ऐसा होता है तो BCCI के लिए सही रिप्लेस्मेंट ढूरना बहुत मुश्किल होगा भूमी पूजन पर राहूल गांधी ने किया श्री राम को याद किया है और श्री राम के मुल्यों को संदेश देते वे शारो है शारो में भाज़पा पर निश्वाना भी साधा है राहूल गांधी ने भूमी पूजन के बाद ट्वीट किया और भगवान राम को मानविय गुणों का सर्वोत्तम स्वरू बता है उन्होंने लिखा पूर शृतम भगवान राम सर्वोत्तम मानविय गुणों का स्वरूप है वो हमारे मन की गहराईयों में बसी मानवता की मूल्भावना है इसके साथ ही राहूल गांधी ने भगवान राम के गुणों का दिक्र के आए रशार शारो में सतारूर भाजपा पर निशाना साधा है उन्होंने लिखा कि राम प्रेम है वो कभी घ्रडा में प्रकट नहीं हो सकते राम करुना है वो कभी करूरता में प्रकट नहीं हो सकते राम न्याय है वो कभी अन्याय में प्रकट नहीं हो सकते और बेल आइकों दबाना ना भूले धन्यवाद